Hello everyone, तो कैसे हैं आप सब? तो आज हम आपके सामने लेके आए हैं कुछ जानी पहचानी सी शीट। आप सब इस शीट से जरूर वाकिफ होंगे, इस पेपर से जरूर वाकिफ होंगे। That is your panchayat account assistant. उसका ये PANCHAYAT PAPER है जिसे आज की वीडियो में हम पूरा कंप्लीट सॉल्व करेंगे और बताऊंगा कि हर एक क्वेश्चन को कैसे आपने इसमें अप्रोच करना था। आपको मैं बता दूं, हमने अकाउंटेंसी का सारा सिलेबस पढ़ लिया है, बस हमारा एक टॉपिक रह गया, that is your development in accounting, और वो टॉपिक भी आपका कल कंप्लीट हो जाएगा। एक्चुअली मेरा लैपटॉप आज ही ठीक होके आया है, उसको अभी मैं पीडीएफ बनाऊंगा आज रात को बैठ के, तो कल आपको उसके ऊपर लेक्चर मैं प्रोवाइड कर दूंगा। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए आज हम इसे सॉल्व करते हैं। अकाउंटिंग एंड बुक कीपिंग के जो 30 क्वेश्चन है जो पंचायत के टाइम पूछे गए थे, उसमें आपको पता चल जाएगा कि आपने हर एक क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करना है, क्योंकि अब आपके पास टाइम है रिवीजन का। आपने रिवीजन करना है, ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपने क्वेश्चन सॉल्व करना है। आपको जैसे पता चलेगा कि jkssb किस प्रकार के क्वेश्चन पूछता है। और मैक्सिमम क्वेश्चन बता दूं, हमारी जो 1000 MCQ सीरीज थी उसी में आपको मिल जाएंगे, आप चाहे क्रॉस चेक भी उसे कर सकते हो। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 81 या क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बोल सकते हो अकाउंटेंसी सेक्शन का। तो क्या है question number first? John and James are partner sharing profit equally. Jack enters a partnership and contributed land whose historical value is 50,000, book value is 25,000, current market value is 30,000. By what amount Jack's account should be increased? तो ये आपका क्वेश्चन आ जाता है पार्टनरशिप से, ठीक है। पार्टनरशिप में वो कह रहा है John and James equal partners हैं। अब एक नया पार्टनर आता है जैक। मैंने आपको बताया था रिवैल्यूएशन के अकाउंट पे कि जो आपकी करंट वैल्यू होगी आपने उस पे शो करना है, दैट इज योर 30,000। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका बी ऑप्शन, ठीक है। ये जो इधर टिक है तो इस पे नहीं जाना, ये पता नहीं किसकी मैंने प-, उस टाइम पे फोटो ली थी, तो किसी का PANCHAYAT PAPER था ये। तो इसका आंसर आएगा बी ऑप्शन 30,000। 82 question, what is the basis of allocation of carriage inward cost among pre and post incorporation period? Actually ये आपके सिलेबस का है ही नहीं, ये हमारा आ जाता है ग्रेजुएशन बेस में एक, अ, रहता है, एक चैप्टर रहता है, अ, प्रॉफिट बिफोर प्रायर इनकॉर्पोरेशन, तो उसमें ये आइटम आती है। तो मैं इसका आंसर आपको बता देता हूं, दैट इज योर परचेज, ठीक है। आगे बढ़ते हैं एटी थर्ड क्वेश्चन, पीएफएमएस। आप सब देख सकते हो लेक्चर में मैंने साफ इस पे बड़ा ज्यादा फोकस किया था, कल मैंने आपको उसके ऊपर लेक्चर भी बताया। PFMS was earlier known as, वो किस नाम से जाना जाता था? That it is earlier known as central plan scheme monitoring system. तो ये आपको हमारी पीडीएफ में भी अवेलेबल है, ये same to same as it is question आपको मिल जाएगा।
84 question, which account is generally used in single entry and incomplete record to obtain the amount of credit sale made during the accounting period? अब मैंने आपको बताया था एक आपका होता है सिंगल एंट्री सिस्टम, दूसरा होता है आपका डबल एंट्री सिस्टम। अब सिंगल एंट्री सिस्टम के टाइम पे अगर आपने क्रेडिट सेल को पता करना है तो कैसे पता करोगे? That it is shown by debtors account. तो 84 का आंसर क्या रहेगा? सी वन। डेटर अकाउंट आप बनाओगे, डेटर से आप पता कर लोगे कि मैंने कितनी सेल्स की थी, कितनी क्रेडिट सेल्स की थी, ठीक है। 85 क्वेश्चन बेसिक सा क्वेश्चन है, drawing account is classified under. जो ड्राइंग अकाउंट है उसे आप किसके अंडर क्लासिफाई करोगे? मैंने आपको बताया था जैसे कैपिटल होता है तो हम उसे क्या लिखते हैं? श्याम कैपिटल। अगर श्याम की कैपिटल है तो हम क्या लिखते हैं उसे? श्याम कैपिटल। वैसे ही ड्राइंग्स होती हैं तो हम उसे क्या लिखेंगे? श्याम्स ड्राइंग। तो साथ में नाम लग रहा है, जब भी नाम लग जाए तो हमने उसे क्या बताना है? That it is your personal account. 86, what does the nominal account having debit balance represent? जो आपका नॉमिनल अकाउंट है, ठीक है, उसका डेबिट बैलेंस क्या रिप्रेजेंट करता है? आपको मैंने बताया था डेबिट, अ, आपने नॉमिनल अकाउंट का जो रूल्स थे, गोल्डन रूल्स, वो आपने याद रखने हैं। तो नॉमिनल अकाउंट का क्या कहता है? Debit all expenses and losses, credit all incomes and gain. तो 86 का आंसर क्या आ जाता है? That expenses. डेबिट किसको करना है? सभी एक्सपेंसेस और लॉसेस को आपने डेबिट करना है। 87 की बात करते हैं तो ये आपका आता है 87 question. Drawings must be deducted from, कितनी बार हम कर चुके हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हमने किया था ये। ड्राइंग्स को हमने किसमें से डिडक्ट करना होता है? Sir it is deducted from capital. Which of the following adjusting double entry is correct for prepaid expenses? अभी भी मुझे बड़े से स्टूडेंट के कॉल्स आते हैं इस क्वेश्चन के रिलेटेड, सर ये क्वेश्चन में क्या खराबी थी? तो मैं बता देता हूं, सभी को क्लियर कर देता हूं। देखो, जब आप एक्सपेंसेस पे करते हो, आपकी जनरल एंट्री क्या होती है? सर हमारी जनरल एंट्री होगी expenses account debit to cash. आपकी क्या एंट्री होगी? Expenses to cash. Expenses for example आपके इस महीने के एक्सपेंसेस थे 1000, लेकिन आपने 12,000 दे दिए, बारह, अ, सौ दे दिए, सॉरी, ठीक है, 1200 रुपये दे दिया, तो मैं इधर कर दूंगा 1200, 1200। अब 200 रुपए मैंने एक्स्ट्रा दे दिए, ठीक है, 200 रुपए मैंने क्या कर दिए, एक्स्ट्रा दे दिए। इसके लिए एडजस्टमेंट एंट्री क्या जाएगी? ये जो 200 रुपए, अब मैंने शो भी तो करना है प्रीपेड, ये तो एक तरह का एक्सपेंस ही शो हो गया, इसमें तो हमें शो ही नहीं हुआ कि प्रीपेड भी किया हमारा 200। तो उधर मैं शो करने के लिए एंट्री क्या करूंगा, prepaid expenses debit to expenses account, इधर दो सौ रुपए, दो सौ रुपए, और एक्सपेंसेस टोटल कितने हो जाएंगे? हजार हो जाएंगे, क्योंकि बारह सौ इधर डेबिट हुआ है और दो सौ इधर क्रेडिट हो गया, तो एक्सपेंसेस मेरे तो हजार ही बनते हैं ना। तो उस कारण इसकी एडजस्टमेंट एंट्री आपकी होती है prepaid expenses debit to credit expenses account, A option. 89 question, what amount of additional provision for, uh, bad and doubtful debt should be charged to current year if the closing balance of debtor is 1 lakh, opening balance is 1000 and the provision is 5% on debtor? कह रहा है डेटर पे आपने 5% प्रोविजन बनाना है। डेटर है कितने? एक हजार। एक हजार का पांच परसेंट, सॉरी एक लाख, एक लाख का पांच परसेंट सर पांच हजार। एक लाख का पांच परसेंट कितना होता है? पांच हजार। लेकिन एक हजार तो पहले का बना हुआ है, तो हम कितने का बनाएंगे? चार हजार का ही और बनाएंगे, तो इसका आंसर क्या रहेगा? फोर थाउजेंड। ये सेम टू सेम क्वेश्चन मैंने ऐसा करवाया भी हुआ आपको, आप उधर देख सकते हो, मैंने ये कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन में डाला हुआ है topic. Statement of financial position produced from incomplete accounting record is commonly known as, ठीक है, हमने सिंगल एंट्री सिस्टम किया, yes sir. Single entry system में जो हम, अ, बैलेंस शीट बनाते हैं उसको हम क्या नाम देते हैं? That it is known as statement of affairs. इधर बैलेंस शीट नहीं आएगा, उसके उस सिंगल एंट्री सिस्टम में बैलेंस शीट को हम किस नाम से जानते हैं? Statement of affairs. 91 question की बात करते हैं, root cause of financial accounting is stewardship accounting. ये भी आपको पता होना चाहिए, ये मैंने वेरी फर्स्ट लेक्चर में शायद से बता चुका हूं आपको इसके बारे में। 92, wages paid for installation of new machinery should be. अब ये भी कंसेप्ट बड़ा अच्छा है, मैं कितने बोलता हूं कंसेप्ट पाओ मार्क्स लाओ। आपने कंसेप्ट पाले तो मार्क्स अपने और, अ, आपकी ओर खुद आएंगे। तो कह रहा है आपने वेजेस पे की, क्यों पे की? मशीन को इंस्टॉल करने के लिए। कभी भी कोई भी एसेट आप खरीदते हो, उसके ऊपर कोई भी खर्चा होता है, आपने उसको नहीं लिखना, आपने इसी में इंक्लूड कर देना है उसी एसेट में। फॉर एग्जाम्पल आपने कोई फैक्ट्री खरीदी, ठीक है, फैक्ट्री छोड़ो, कोई लैंड ही खरीदी, लैंड को रिपेयर कराया, तो वो जो रिपेयरमेंट है वो आप लैंड की कॉस्ट में ही डालोगे। कोई आपने कार खरीदी, कार को रिपेयर कराया, तो आप उसकी कॉस्ट कार में ही इंक्लूड करोगे, ठीक है। जैसे कि आप सेकंड हैंड कोई कार लेते हो, आप बोलते हो मैंने ए-, डेढ़ लाख की खरीदी, लेकिन पचास हजार का आपने उस पर खर्चा भी किया है, तो आप उसको क्या बोलोगे? सर हमने दो लाख की खरीदी, पचास हजार तो मैंने इसके ऊपर एक्स्ट्रा भी लगाया है, बेचारी बड़ी ज्यादा खराब थी, उसे रिपेयर करवाया, तो उसके कारण इसकी दो लाख वैल्यू है, ना कि डेढ़ लाख। तो उस कारण इसका आंसर क्या रहेगा? That it should be Debited to machinery account B one. 93 question, which concept suggest the exclusion of human resource in balance sheet? Basic question है, हम बैलेंस शीट में ह्यूमन रिसोर्स को क्यों नहीं डालते? ह्यूमन रिसोर्स क्या होता है आपको पहले ये पता होना चाहिए। ह्यूमन रिसोर्स आपका हो जाता है लाइकवाइज योर एम्प्लॉयज। अब कोई एम्प्लॉय बड़ा ही सत्यवादी है, ऑनेस्ट है, हार्ड वर्किंग है, हम उसकी हार्ड वर्किंग को अपने अकाउंट्स में क्यों नहीं शो करते? क्यों? Because money measurement concept. Money measurement concept कहता है जिसे आप पैसे में तोल सकते हो उसी को आप उसमें डालो, उसी को आप बैलेंस शीट में डालो, जिसे आप पैसे में नहीं तोल सकते उसे नहीं डालो। ठीक है, तो आप किसी इंसान की ऑनेस्टी को पैसे में मेजर कर सकते हो? नहीं सर। तो उस कारण ये ऑप्शन, उस कारण ये हमारा जो ह्यूमन रिसोर्स है बैलेंस शीट में नहीं आता, उसे एक्सक्लूड किया जाता है। 94, which of the following is excluded from the cost of stock? आपकी जो, अ, स्टॉक का खर्चा है उसमें से ऐसे कौन सी आइटम है जिसे हमने इंक्लूड नहीं करना? तो that is your salary of purchasing staff. ये जो परचेजिंग स्टाफ है उसको हम इंक्लूड नहीं करते, ये हम कॉस्ट अकाउंटिंग में भी पढ़ चुके हैं, तो इसकी जस्टिफिकेशन देने की कोई जरूरत नहीं है। आपने उधर कॉस्ट अकाउंटिंग में पढ़ा होगा कि आपका कैरेज इनवर्ड आ जाएगा, इंपोर्ट ड्यूटी आ जाएगी और रॉ मटेरियल तो ऑब्वियस ही बात है आएगा ही आएगा। अब bank passbook is a copy of, जिसके लिए हमने रिप्रेजेंटेशन भी डाली थी, इन्होंने इसकी गलत की दी थी। दैट योर बैंक पासबुक क्या है? आपकी जो बैंक पासबुक है it is your customer account in the bank's ledger. ठीक है, ये आपकी क्या है, कस्टमर का अकाउंट है बैंक के खाते में। बैंक के खाते में हमारा अकाउंट किस प्रकार दिख रहा है वो बैंक पासबुक है। हम पासबुक अपनी, अ, एंट्रीज करवाने लेके जाते हैं, वो आपकी होती है पासबुक। ठीक है, 96, the credit balance of retained earning statement represents. ठीक है, देखो रिटेन्ड अर्निंग क्या है, नाम बता रहा है वो पैसा जो आपने रिटेन करके रखा। अब क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल आपको हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट होता है, हम क्या करते हैं बीस रुपए कुछ पैसा बिजनेस में लगा देते हैं फॉर री इन्वेस्टमेंट, ताकि उसे हम बिजनेस को और बढ़ा सके, बढ़ा सके, और कुछ पैसा हम खाते हैं, मजे करते हैं। ठीक है, वो हो गया प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन। जो पैसा हमने बिजनेस में ही रखा फॉर इट्स, uh, फ्यूचर बेटरमेंट, ठीक है, उसे हम बोलते हैं रिटेन्ड अर्निंग। अब रिटेन्ड अर्निंग का क्रेडिट बैलेंस क्या रिप्रेजेंट करेगा, that it is your undistributed profit. आपने ये प्रॉफिट अभी तक डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया।
97 receipt voucher is a, receipt voucher क्या है? तो इसके बारे में मैंने आपको बताया था जब हमने वाउचर के बारे में पढ़ा था, that it is a record of receipt of cash and bank. 98 liability of at least one partner is unlimited, whereas liability of other partner is limited. What type of partnership it represent? जब बाकी सबकी लिमिटेड है, बस एक ही अनलिमिटेड है, उसको हम बोलते हैं लिमिटेड पार्टनरशिप। ठीक है, 99 क्वेश्चन पे जाते हैं। Income tax paid on business income by sole proprietor is. इस कारण मैं हमेशा बोलते आया हूं कंसेप्ट इज पावर। ये क्वेश्चन के कारण जिसको कंसेप्ट होगा ये क्वेश्चन वो आसानी से सॉल्व कर लेगा। तो इस क्वेश्चन में वो कहने की बात क्या कह रहा है, कह रहा है income tax paid on business income. ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, बिजनेस की इनकम पे नहीं लगता, फर्म की इनकम पे लग सकता है। सोल प्रोप्राइटर की अलग इनकम होती है, तो सोल प्रोप्राइटर की जो इनकम टैक्स है that should be your, that should be your drawing. ठीक है, वो क्या है आपकी ड्राइंग। तो ड्राइंग्स को हम किसमें से डिडक्ट करते हैं sir? It should be deducted from capital. तो इसका आंसर भी यही है, इनकम टैक्स बिजनेस की नहीं होती, फर्म की होती है। फर्म मतलब पार्टनरशिप के टाइम पे, ठीक है, उस टाइम पे आपका एक आर्टिफिशियल पर्सन क्रिएट हो जाता है, लेकिन इसमें ये नहीं होता। 100, the biggest strength of PFMS is its integration with the core banking system. तो इसकी सबसे बड़ी एडवांटेज यही है कि ये सभी बैंकिंग सिस्टम के साथ इंटीग्रेटेड है। 101st question, what is the first step of financial audit? किसी भी चीज को आप करने जाओगे तो उसका पहला काम हमारा होना चाहिए that it should be plan. पहले हम प्लान करेंगे कि उसे किया कैसे जाए, तो इसका आंसर भी यही है। तो ऑडिट कौन करता है, इसका आप कमेंट में, ए, कमेंट में लिखकर बताएंगे। तो ऑडिट कौन करता है, ये इसका आंसर आपने बताना। Nominal account is classified under, जो नॉमिनल अकाउंट है उसे हम किसके अंदर डालते हैं? मैंने आपको बताया था ज्यादातर लोग क्या करते हैं, आपको बताएंगे एक होता है रियल, एक होता है नॉमिनल, एक होता है पर्सनल, ये चीज बताते हैं। लेकिन मैंने आपको बताया हुआ है, क्या बताया है, that one is personal and another one is impersonal. और इम्पर्सनल के अंदर ही दो आते हैं, रियल एंड नॉमिनल। तो वो यही, उन्होंने यही पूछा है दैट नॉमिनल अकाउंट किसके अंडर आता है, दैट इम्पर्सनल अकाउंट के अंडर आता है। 103 question, a check is received from customer and the same is deposited in the bank for collection. If it is finally returned dishonored, it will result into. देखो आपके पास चेक आया तो इसकी एंट्री क्या होगी? सर हमारे पास चेक आया तो इसकी एंट्री हो जाएगी bank account debit to customer account, यही होगी। अब क्या हुआ, इसका चेक हो गया बाउंस, हो इसका चेक हो गया डिसऑनर, फ्रॉड ही निकला, तो इसकी उल्टी एंट्री कर दो।
Customer to bank, तो यही इसकी एंट्री है। तो कह रहा है इसमें हम क्या करेंगे, कस्टमर अकाउंट को डेबिट करेंगे। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा 103 का, that customer account should be debited, B one. 104 question, how do we adjust direct deposit by the customer to ascertain the balance as per passbook if the starting point of BRS is as per cash book? ये आपका आ गया बीआरएस का क्वेश्चन। वो कह रहा है जो डायरेक्ट डिपॉजिट है, डायरेक्ट डिपॉजिट मतलब आपका कोई कस्टमर है उसने डायरेक्टली आपके अकाउंट में डाल दिया बिना आपको बताए। इतने अच्छे लोग भी होते हैं वो पता नहीं मुझे। तो क्या कह रहे हैं, कैश बुक का बैलेंस हम, आ, हमने पहुँचना, आ, उधर से स्टार्ट करना है, फिर हमने कहां पे पहुँचना है, पासबुक में पहुँचना है। देखो बैंक में पैसे मेरे डिपॉजिट हो गए बिना मुझे बताए, मेरी पासबुक में तो एंट्री होगी होगी, पासबुक में वो प्लस हो गया होगा, लेकिन कैश बुक में प्लस नहीं हुआ, तो कैश बुक में भी कर दो सर, हम सीधे पासबुक में पहुँच जाएँगे। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, that it should be added. ये भी आपको आंसर, क्वेश्चन हमारी 1000 MCQ में मिल जाएगा। 105 question, the balance remaining after deducting gross profit from sale, ये भी होगा GP minus, sales minus GP is equal to cost of goods sold, तो यही इसका आंसर है ए वन। बात करते हैं 106 क्वेश्चन की, डेप्रिसिएशन इज ए। डेप्रिसिएशन पहली मेन चीज आपको पता होना चाहिए that it is a non cash. अगर ये नॉन कैश है तो ए ऑप्शन, ठीक है, कैंसिल हो जाता है और सी ऑप्शन कैंसिल हो जाता है। अब बचता है कि ये ऑपरेटिंग है कि नॉन ऑपरेटिंग है। ऑपरेटिंग आपके वो होते हैं जो आप जिसका व्यापार कर रहे हो उसके कारण आपको कोई एक्सपेंस हो रहा है। तो एक तरह का मशीन तो आप यूज कर रहे हो ना, मशीन के ऊपर आपकी कोई डेप्रिसिएशन लग रही है, वो तो खर्चा है ना आपके लिए। बात होती है आपको इंटरेस्ट आया फिक्स्ड डिपॉजिट पे, वो आपका नॉन ऑपरेटिंग है, ठीक है। तो ये आपका आंसर क्या रहेगा, non cash operating expense, depreciation is your operating expense. 107 goods given as charity should be. अब मैं बता दूँ ये जो 106 क्वेश्चन है ना, उत्तराखंड में उनका एक, अ, क्लरिकल एग्जाम हुआ ACCOUNT ASSISTANT का, तो उसमें सेम एज इट इज ये क्वेश्चन आया। मुझे स्टूडेंट्स के मैसेज आए थे उत्तराखंड से, तो उन्होंने बताया मुझे, मैंने कहा ग्रेट, तो सही है सेम क्वेश्चन, वो भी jkssb को थोड़ा सा देख रहे हैं। तो 107 क्वेश्चन क्या कह रहा है, goods given as charity should be. जब आप चैरिटी में कोई गुड्स दे देते हो तो उसकी एंट्री क्या होगी, charity is your expense, charity account debit, टू, आपने दिया क्या सर? हमने गुड्स दिए, और मैंने बोला जनरल एंट्री में कभी गुड्स यूज नहीं होते, तो हम क्या यूज करेंगे? परचेज। ना ही हमने सेल की तो परचेज किया, तो इसका आंसर क्या रहेगा 107 का? That credit to purchase account. 108 question बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, मैं कहूंगा कि इस पेपर का बेस्ट क्वेश्चन था जिसमें बच्चों की नॉलेज देखी गई। तो क्या क्वेश्चन था ये? आपने बैलेंस शीट का बैलेंस बताना है। बैलेंस शीट का बैलेंस का मतलब एसेट और लाइबिलिटी हमारी हमेशा बराबर होती है। इसमें कुछ आइटम्स ऐसी हैं जो एसेट्स हैं और कुछ आइटम्स ऐसी हैं जो लाइबिलिटी हैं, ठीक है। Capital is your sir liability, internal liability. Net profit को हमने क्या करना है सर? कैपिटल में ही ऐड करना है। एक्रूड इनकम, एक्रूड इनकम मतलब इनकम हमें आनी है, अभी तक नहीं आई, तो that should be your asset. Provision for taxes, ठीक है, that is your, that is your liability. Cash and bank asset, investment asset, liabilities तो साफ साफ लिखा हुआ लाइबिलिटी ही है, और ये फिक्स्ड एसेट आपका आता है एसेट। तो अब हम एसेट्स को प्लस करते हैं, ठीक है, चार लाख तीस हजार प्लस दो लाख, छह लाख तीस, छह लाख तीस में हम एक पच्चीस प्लस करेंगे, आपका कितना हो जाएगा सेवन फिफ्टी फाइव, ठीक है, सेवन फिफ्टी फाइव हो गया, और ये भी आपकी इनकम है एट फिफ्टी फाइव, तो eight fifty five is your answer, eight lakh fifty five thousand is your answer, that is your C option, ठीक है। कौन सा क्वेश्चन है ये? 108। अब आप इसमें अपने आप को क्रॉस चेक करने के लिए लाइबिलिटी का भी प्लस कर सकते हो, that is capital आपकी कितनी है 4 लाख, नेट प्रॉफिट कितना है 3 लाख, चार प्लस तीन सात हो जाएगा, seven lakh seventy five thousand हो जाएगा। उसके बाद लाइबिलिटी एट्टी थाउजेंड प्लस कर दो तो eight lakh fifty five thousand आपका हो जाता है। तो इधर से आप क्रॉस चेक भी कर सकते थे। 109 question, a firm has omitted to record provision for bad and doubtful debt, how will it impact the financial statement? ठीक है, वो कह रहे हैं वो provision for bad and doubtful debt को रिकॉर्ड करना भूल गए, तो ये आपका क्या है? ये आपका एक्सपेंस होता है। आपको याद होगा मैंने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया था, उसमें हमने provision for bad and doubtful debt कहां पे डाला था सर? हमने डाला था उसे डेबिट साइड। जब एक्सपेंस हम कम शो करेंगे, ऑब्वियस ही बात है हमारा प्रॉफिट ज्यादा दिखाएगा, तो net profit should be increased, तो हमारा प्रॉफिट वो ज्यादा दिखाएगा, तो इसका आंसर क्या देगा? B one. 110 question, which one out of the following best explains double entry system? ये इसमें आपने देखना है, आपको इसमें से कौन सा गोल्डन रूल में से कोई दिया हुआ है, अगर वो दिया तो आप वो चुन सकते हो। That is your debit the receiver, credit the giver. C option is the right one. तो ये थे आपके थर्टी क्वेश्चन। होप कि आपको सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे और आपको पता चला होगा कि आपकी प्रिपरेशन कहां पहुंची है, jkssb किस प्रकार के क्वेश्चन पूछता है। मैक्सिमम क्वेश्चन मैं बता दूं, हमने जो थाउजेंड MCQ सीरीज की थी, आप उधर से क्रॉस चेक भी कर सकते हो, मैक्सिमम क्वेश्चन उधर से ही थे। तो गाइस आज के लिए हम अपनी वीडियो इतनी रखते हैं, कल आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा and that is my promise. तो मैं आज तक अभी तक प्रॉमिस तोड़, तोड़ा तो नहीं है और यही दुआ है कि आगे भी ना टूटे। तो गाइस आज के लिए हम अपनी वीडियो इतनी रखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक बटन को भी जरूर दबाइएगा, दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो thank you guys, have a good day and enjoy your day guys.